सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे प्रथम योगात्मक आंकलन यानी SA1 और प्रथम योगात्मक आंकलन तो है प्रथम योगात्मक आंकलन, दूसरा है प्रथम योगात्मक मूल्यांकन, दोनों में क्या अंतर है और SA1 हमें कब लेना है, इसके बारे में दोस्तों बहुत से लोगों में कन्फ्यूज़न है। उस कन्फ्यूज़न को यहाँ पे जो कल R K S M B के ऐप के ऊपर जो वीसी हुई थी, उस वीसी में उस कन्फ्यूज़न को दूर किया गया और बताया गया कि प्रथम योगात्मक आंकलन के जो प्रश्न पत्र है आपको विद्यालय स्तर पर निर्माण करना है और R K S M B के, के जो प्रश्न पत्र है उसका प्रश्न पत्र राज्य स्तर पर तैयार किया जा रहा है। इससे पहले दोस्तों आप सभी को बता दूं कि जो शिविरा के अनुसार मूल्यांकन करना था यानी योगात्मक आंकलन करना था, जिसमें सीसी पैटर्न लागू है, तो प्रथम योगात्मक आंकलन की तिथि उन्होंने सितंबर 2022 बताई थी। तो ये शिविरा के अनुसार है, इसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो है। सितंबर 2022 में इसमें अब आपको प्रथम योगात्मक आंकलन लेना था, लेकिन सितंबर में कब लें उसके लिए सितंबर में शिविरा पंचांग, जो मंथली शिविरा पंचांग है उसका हम अध्ययन करें तो यहाँ पे नीचे लिखा आ जाता है विशेष नोट में, प्रथम योगात्मक आंकलन का आयोजन सी सी एस I Q में संचालित विद्यालय माह के अंतिम सप्ताह में, यानी सितंबर माह के अंतिम सप्ताह में प्रथम योगात्मक आंकलन SA1 आपको लेना था। अब बात आती है कि सर कुछ दिन पूर्व हमसे ये भी प्रश्न उठ सकता है कि राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद की ओर से एक आदेश आया था, कार्यालय आदेश, इसमें लिखा था नवंबर माह में प्रथम योगात्मक मूल्यांकन आयोजित किए जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ मैं दोनों का कंफ्यूजन आपको दूर करने की कोशिश करूंगा और उम्मीद है आप इसको समझ पाएंगे। गुरुवार को आयोजित हुई शिक्षक वेबिनार में इस कंफ्यूजन को दूर किया गया और यहाँ पे बात बता दी गई कि जो R K S M B के ऐप है जिसके ऊपर आपको प्रथम योगात्मक आंकलन लेना है, जैसा कि उदयपुर के आदेश में बताया गया, जो आदेश मैंने अभी हाल ही में आपको दिखाया उसमें बताया है नवंबर माह में आपको ये प्रथम योगात्मक मूल्यांकन लेना है। तो यहाँ पे ये सिर्फ और सिर्फ वर्कबुक आधारित होगा। तो दोस्तों वर्कबुक आधारित है तो वर्कबुक आप सभी को पता है हिंदी, इंग्लिश और मैथ की ही आई हुई है। तो इनका हिंदी, इंग्लिश और मैथ का जो योगात्मक आकलन यानी योगात्मक मूल्यांकन जिसे हम बोल सकते हैं, जैसा आदेश में लिखा है प्रथम योगात्मक मूल्यांकन, तो इन तीन सब्जेक्ट का ही होगा। तीन सब्जेक्ट क्योंकि तीन ही की वर्कबुक मिली है। और जो प्रथम योगात्मक आकलन है जिसे हम SA1 बोलते हैं उसका पेपर आपको विद्यालय स्तर पर तैयार करना है और R K S M B के जो पेपर है जिसे प्रथम योगात्मक मूल्यांकन कह दें तो उसका है वो पेपर राज्य स्तर पर तैयार किया जा रहा है।
राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम में जो ऑनलाइन ऑनलाइन वेबिनार आयोजित की गई, उसमें यह बताया गया कि शिक्षक मंच वेबिनार सीरीज का विवरण यहाँ पे क्या है, किसके लिए है, ये भी बताया गया। तो जैसे ये लॉन्च किया गया तो हिंदी, गणित और अंग्रेजी के जो शिक्षक है कक्षा तीन से आठ तक पढ़ाने वाले हैं उनके लिए है। इनका उद्देश्य है कि राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कदम कार्यक्रम से संबंधित आने वाली शंकाओं का निवारण करना, उन्हें कार्यक्रम की सफल क्रियान्वित हेतु प्लेटफॉर्म प्रदान करना। इसका आयोजन कब किया जाएगा? तो इसका आयोजन हर सात दिन में आयोजित किया जाएगा। अब गुरुवार शाम को ये जो आयोजित हुआ और अगला है वो आठ सितंबर 2022 को आयोजित किया जाएगा। तो ये जो इसमें गुरुवार को आयोजित हुई उसमें वीसी में या कहते हैं कि ये जो ऑनलाइन वेबिनार आयोजित हुआ उसमें आपको क्या करना है, उसमें बताया गया कि आर के एस एम बी के आकलन में क्या करना है, वह ऐप कैसे, ये वह ऐप से कैसे संबंधित है। तो यहाँ जो एक्सपर्ट है उन्होंने ये बताया, जो आप सभी सुने ध्यानपूर्वक। यहाँ पे ये बता दिया गया सबसे पहले कि आर के एस एम बी के जो ऐप है आकलन क्या है और किसके लिए है। तो नवंबर में होने वाला आर के एस एम बी के आकलन राज्य स्तर पर शिक्षकों द्वारा बनाए गए दक्षता आधारित प्रश्न पत्र का उपयोग होगा। इसमें गणित, अंग्रेजी और हिंदी विषयों का परीक्षण होगा। यानी ये नवंबर माह में जो आयोजित होने वाला प्रथम योगात्मक मूल्यांकन है वो तीन ही सब्जेक्ट का होगा, हिंदी, गणित और अंग्रेजी वर्कबुक आधारित है। कक्षा से नीचे के स्तर और कक्षा स्तर दोनों की दक्षताओं के आधार पर इसे में प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी इनका पेपर है वो राज्य स्तर पर तैयार किया गया है। अब बात करते हैं कि SA वन और आर के एस एम बी के आकलन में क्या अंतर है। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट यहीं पे बात आती है कि SA वन में कक्षा स्तर की दक्षताओं का परीक्षण होगा, जो आपकी किताबें दी गई है, बुक दी गई है, उसके आधार पर है। परंतु आर के एस एम बी के आकलन में कक्षा के नीचे की दक्षताओं का भी प्रशिक्षण होगा। SA वन प्रश्न पत्र विद्यालय स्तर पर बनेगा, परंतु आर के एस एम बी के आकलन पत्र विभाग द्वारा हर विद्यालय में प्राप्त करवाया जाएगा, यानी राज्य स्तर पर होगा। SA वन के प्रश्न पत्र आपको विद्यालय स्तर पर बनाने होंगे और आकलन पत्र के पत्रक विभाग द्वारा आपको विद्यालय में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। आकलन जो है आर के एस एम बी के आकलन की डाटा प्रविष्टि आप ऐप द्वारा केवल एक फ़ोटो के माध्यम से जांच व डाटा एंट्री कर पाएंगे। तो दोस्तों आप उम्मीद करता हूं यहाँ पे आप समझ पाए होंगे कि SA वन हमारा अलग है, जो SA वन किताबों के ऊपर निर्धारित है, जो किताबें दी गई है उनके ऊपर निर्धारित है, और SA वन के पेपर है वो विद्यालय स्तर पर हमें निर्मित करने हैं। और दूसरा आर के एस एम बी के आंकलन जो नवंबर माह में आयोजित हो रहा है वो वर्कबुक आधारित है। वर्कबुक हम सभी को दे दी गई है, वर्कबुक हम पढ़ा रही पढ़ा भी रहे हैं, उनके आधार पर होगा।
कुछ और बातें कर लेते हैं इसी के संबंध में कि हम ऐप के दूसरे चरण का उपयोग करना कैसे सीखेंगे। तो दूसरा चरण जल्दी आयोजित होने वाला है। आंकलन से पहले ऐप पर अभ्यास चरण सक्रिय किया जाएगा और यह अक्टूबर में होगा, 19 अक्टूबर तक। साथ में आपको सैंपल पेपर भी प्रदान किए जाएंगे जिसका उपयोग करके आप आंकलन की फ़ोटो खींच के अपलोड करना अभ्यास कर सकते हैं। दूसरा है कि अभ्यास चरण और आर के एस एम बी के आंकलन में क्या अंतर रहेगा। तो नवंबर में होने वाले जो आंकलन से पहले होगा, आर के एस एम बी के आंकलन से पहले अभ्यास चरण, यानी पहले आंकलन नहीं होगा, उससे पहले अभ्यास चरण होगा। अभ्यास चरण यह अक्टूबर में पूरा महीना चलेगा। उसके बाद 19 अक्टूबर तक सभी विद्यालयों में अभ्यास चरण 18 अक्टूबर तक पूरा करने का प्रयास करना होगा, दिवाली की छुट्टी से पहले पहले। इसके द्वारा आप ऐप का सही ढंग से उपयोग करना सीख पाएंगे, उसका अभ्यास कर पाएंगे, जिससे कि आंकलन में के दिन आपको कोई परेशानी नहीं आए और इसके अतिरिक्त विद्यार्थी भी ओ सी आर बहुविकल्पी उत्तर पत्र का प्रयास कर पाएंगे। फिर कहते हैं कि आकलन चरण तक कैसे पहुंचा जाएगा, तो कुछ ही दिनों में आपको ऐप अपडेट करने का संकेत मिलेगा, जहां प्ले स्टोर में जाकर आपको ऐप अपडेट करना होगा। जैसे ही आप ऐप अपडेट अपडेट करेंगे, अभ्यास चरण शुरू हो जाएगा। नवंबर में होने वाले असली आंकलन से पहले आप ऐप समय ही अपडेट हो जाएगा, आपको नोटिफिकेशन द्वारा यह सूचना प्राप्त हो जाएगी। नवंबर में जो आंकलन होगा उससे पहले ऐप ऑटोमेटिक ऐप अपडेट हो जाएगा। जो सिक्के आपको प्राप्त हुए हैं, जो मेडल आपको प्राप्त हुए हैं, अगले चरण में आपको शिक्षा विभाग की ओर से सर्टिफिकेट मिलेगा, जिसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ ही इस चरण में कौन से मेडल है, तो इसमें इस चरण में अब जो दूसरा चरण लागू होने वाला है उसमें देखिए कक्षा पूर्ण मेडल एक कक्षा के सभी मैप्ड विषयों के सभी विद्यार्थियों की डाटा प्रविष्टि पूरा करने पर प्राप्त होता है। आकलन पूर्ण मेडल सभी मैप्ड कक्षा के सभी मैप्ड विषयों में सभी विद्यार्थियों के डाटा प्रविष्टि पूरी करने पर प्राप्त होता है। किसी कक्षा के एक विषय में सभी विद्यार्थियों की डेटा प्रविष्टि करने पर हर बार आपको 100 सिक्के भी कमा सकते हैं। साथ ही शाला आपको अभ्यास चरण के मस्क की प्रविष्टि शाला दर्पण पर भी करनी होगी। नहीं, अभ्यास चरण के द्वारा आप ऐप का सही उपयोग करना सीखेंगे। शाला दर्पण पर एंट्री की कोई आवश्यकता आपको नहीं है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट बात यहाँ पे बता दी गई है। साथ ही ओसीआर का उपयोग कैसे करना है वो भी आपको दिखाया गया है कि जो छठी से आठवीं तक के उत्तर पत्रक होंगे उसमें चार कोनों में आपको क्यूआर कोड दिखेगा, जबकि तीन से पाँच तक के उत्तर पत्रक होंगे उसमें कोई क्यूआर कोड नहीं दिखेगा। तो ये उसका अंतर रहेगा कि ये एक पहली से तीसरी से पाँचवीं और ये छठी से आठवीं है। और उत्तर पत्र की फोटो खींचने पर क्यूआर कोड के द्वारा जांच और अंटरा एंट्री हो जाएगी। उत्तर पत्रक चार कोनों पर आपको क्यूआर कोड दिखाई देंगे। तीन से पाँच में कोई क्यूआर कोड दिखाया नहीं जाएगा, यानी कोई क्यूआर कोड यहाँ पे नज़र नहीं आएंगे, तो आपको घबराना नहीं है, उसका उपयोग तो सामान्य रहेगा। साथ ही फोटो खींचते समय आपको ध्यान में रखना है कि ओसीआर उत्तर पत्रक को फ्लैट सरफेस में रखें। ओसीआर उत्तर पत्रक को ऐसी जगह पर रखें जहाँ रोशनी पर्याप्त हो। ओसीआर उत्तर पत्र कागजों के ढेर के ऊपर न रखें। ओसीआर उत्तर पत्र को नहीं मोड़ें और कैमरे को ओसीआर पत्र के सामने रखें और झुकाएं नहीं।
फोटो में ओसीआर उत्तर पत्रक चारों कोनों में दिखाई देने चाहिए। सुनिश्चित करें कि क्लिक की गई ओसीआर उत्तर पत्रक फोटो उसी कक्षा और विषय से संबंधित है जिसे ऐप से चुना गया है। क्लिक की गई फोटो धुंधली भी नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों ये थी कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट बात जो अध्यापक वेबिनार में बताई गई। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।